Hello my dear student, welcome to K K Chauhan vision. हमारा लेसन सेकंड चल रहा है Acids,Bases and Salts. इसमें आज पार्ट टू लेके आ रही हूँ। पार्ट फर्स्ट आप देख के फिर पार्ट सेकंड देखना। तो आज फिर मैं चार क्वेश्चन लेके आई हूँ। पार्ट फर्स्ट में मैंने चार क्वेश्चन लिए हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहे जा रही हूँ, ठीक है। तो आप इनको इजी वे में भी करवाऊंगी, इम्पोर्टेंट भी है और इजी भी है। Sodium hydrogen carbonate, ठीक है, इसका फार्मूला होता है sodium hydrogen carbonate के घोल को गर्म करते हैं तो क्या होता है। संबंधित क्रिया के लिए हमें रासायनिक समीकरण भी लिखनी है। जब sodium hydrogen carbonate को नियर टू 80 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करते हैं तो sodium carbonate बनता है और sodium carbonate का फार्मूला ये होता है, sodium carbonate बनता है और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है और वाटर वेपर बनता है, ठीक है। तो ये था। इसको अब समीकरण से देखते हैं। तो जब sodium hydrogen carbonate को हम सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहते हैं, ठीक है, इसको जब गर्म करते हैं 80 डिग्री सेल्सियस तक तो sodium carbonate, carbon dioxide और वाटर बनता है आगे, क्योंकि यहाँ पे सोडियम के टू आ गए ना, तो यहाँ पे टू लगाना पड़ेगा आगे। तो इस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया को तापीय अपघटन अभिक्रिया कहते हैं। क्यों कहते हैं इसको? हम थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें sodium carbonate ब्रेक कर रहा है, टूट रहा है। कब टूट रहा है? जब इसको गर्म किया जाता है, लगभग 80 डिग्री सेल्सियस तक इसको गर्म करते हैं तो ये टूटता है। तो ऐसी रासायनिक अभिक्रियाएं जिनको हीट देकर तोड़ा जाता है उसे हम क्या बोलते हैं? तापीय अपघटन अभिक्रिया या फिर थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, धावन सोडे का रासायनिक नाम और सूत्र लिखना है। Write the chemical name and formula of washing soda और उसकी एडवांटेजेस भी हमने बतानी है। तो धावन सोडे का फार्मूला अभी मैंने ऊपर भी यहाँ पे बताया था ना अभी, sodium carbonate, इसके साथ टेन मॉलिक्यूल्स वाटर के जुड़े होते हैं, इसको sodium carbonate कहते हैं। इसको अकेला भी आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये धावन सोडा है। कहते हैं इसके यूजेस भी, उपयोग भी लिखो। तो पहला उपयोग कपड़े धोने के काम आता है, कठोर जल के जो होता है ना उसकी हार्डनेस दूर करने के काम भी आता है।
साबुन बनाने में, कास्टिक सोडा बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है और प्रयोगशाला में भी इसको अभिकर्मक के रूप में, ठीक है, यूज़ किया, रीजेंट बोलते हैं। It is used as a laboratory reagent के रूप में भी यूज़ किया जाता है। अगला क्वेश्चन जो है वो है bleeching powder का नाम और सूत्र लिखना है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आजकल आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चन चल रहे हैं ऑनलाइन में, ठीक है। पैस का जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं उसमें वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं, तो ये वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस ही हैं, ठीक है। तो bleeching powder का फार्मूला होता है C A O C L two, इसको बोलते हैं कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड उसको बोलते हैं और उसके बाद इसका formula C A O C L two, ठीक है। bleeching powder तैयार करने के लिए हमें एक रासायनिक समीकरण भी लिखनी है। Write the chemical equation for the preparation of bleaching powder, ठीक है। और इसके यूजेस भी हमने बताने हैं। इससे पहले हमने उसके पढ़े थे धावन सोडा के उपयोग, है ना, washing powder के। और अब आ गया bleeching powder तैयार करने के लिए रासायनिक समीकरण क्या होती है, ये है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, इसको हम बोलते हैं बुझा हुआ चूना। जब बुझे हुए चूने पर क्या करते हैं, क्लोरीन की रिएक्शन की जाती है, क्लोरीन गैस पास की जाती है, तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बनता है और वाटर बनता है। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का formula C A O H का होल ट्वाइस और क्लोरीन गैस और इसकी रिएक्शन होती है तो ये bleeching powder बनता है। bleeching powder का फार्मूला क्या होता है, C A O C L two, ठीक है। एक, एक दो बार इसको बोल बोल के देख लोगे तो फार्मूले पक्के याद हो जाते हैं। अब कहते हैं इसके ना उपयोग भी बताओ, तो उपयोग क्या है, फर्स्ट उपयोग है ये जो आ, ऐसे वाइट कपड़े जिन पर सफ़ेदी ख़त्म हो जाती है, पीलापन आ जाता है, तो ऐसे पीलेपन वाले कपड़ों को, गंदे कपड़ों को बिल्कुल सफ़ेदी देने के लिए किया जाता है। इसके अलावा पीने वाला पानी जो है ना, उसको भी ये कीटाणु रहित करता है, ठीक है। एज ए डिसइंफेक्टिंग के रूप में भी इसको यूज़ करते हैं। कॉटन और लेलिन के उद्योगों में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो ये था आज का हमारा चार क्वेश्चन, छोटे छोटे क्वेश्चन थे। Thanks for watching this video. ये क्वेश्चन है छोटे छोटे, पर आपके जो ऑनलाइन में जितने भी शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ये लेसन सेकंड में से हैं। Thanks for watching this video. Thank you.